हेलो नमस्ते। तो मेरे किचन में आप सबका दिल से स्वागत है। आज हम यहाँ पे बनाने जा रहे हैं jeeraaloo. तो चलिए फिर, ये तो आप सबको पसंद ही है पूरी के साथ में, तो हम बनाना करते हैं स्टार्ट बिना किसी देरी के। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ले लूँगी आलू। यहाँ पे मैंने आलू को वॉश करके ले लिया है। ये मीडियम साइज़ के पाँच आलू ले लिए हैं मैंने और इसको कुकर में डाल के डूबे तक पानी डाल दिया है। और अभी हम इसको चार या पाँच सीटी लगा लें। आपको आलू पकाने की प्रैक्टिस तो होगी, तो आप इसको अपने हिसाब से सीटी लगा लें। तो ये हमने यहाँ पे बॉईल करके ले लिए हैं आलू को, पर मैंने यहाँ पे क्या किया है, इसको मैंने निकाल के कुकर में से फ्रीज़ में इसको आधे घंटे के लिए रख दिया था, थोड़ा नॉर्मल ठंडा होने के बाद। तो इससे ये बहुत अच्छा ये बनेगा आपकी सब्ज़ी। तो ये देखिए यहाँ पे मैं आलू को ऐसे नॉर्मली कट कर लूँगी। इसका पूरा छिलका निकाल लिया है हमने और इसको देखिए ऐसे आप अपने साइज़ के हिसाब से कट कर लीजिए। मैं इसको बहुत मीडियम साइज़ में कट कर रही हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए यहाँ पे मैं ऐसे ही करके सारे आलूओं को कट करके ले लूँगी। तो ये हमने यहाँ पे कट कर लिए हैं और ये फ्रीज़ में रखने के बाद ना ये बहुत अच्छा इसका टेस्ट भी आएगा और बनाने में भी ना बहुत अच्छा रहता है। ये मतलब ऐसे खुल नहीं जाता, मतलब पूरा पिघलता नहीं है आलू। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसमें मैंने ऑयल डाल के ले लिया है। तो तड़के में मैं बहुत सारा इसमें ज़ीरा डालूँगी और ये दो चम्मच जितना ज़ीरा है। तो ये मैंने एकदम गैस को ऑयल गर्म होने के बाद एकदम धीमी आंच पे रख दिया था। तो ये देखिए, तो आलू आ, मतलब jeeraaloo बनाने के लिए आपका जीरा इसमें जलना नहीं चाहिए, वरना वो बहुत कड़वा सा टेस्ट आएगा। उसके बाद हमने इसमें हरी मिर्ची डाली है, अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है और हींग भी डाल दी है। ये देखिए मैंने एकदम इसको धीमी आंच पे ही रखा था, या फिर आप गैस ही बंद कर लीजिए। तो ये मैंने अभी यहाँ पे गैस बंद कर ली है ताकि अदरक लहसुन का पेस्ट और ये जले नहीं। ये देखिए मैंने गैस चालू कर दिया है। अभी इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हल्दी। सिर्फ हम यहाँ पे अभी स्टार्टिंग में हल्दी ही डालेंगे। तो ये हमने हल्दी डाल दिया है। इससे आलू का कलर बहुत अच्छा आ जाता है। ऑयल में हल्दी जब डालते हैं ना तो वो येलो वाला कलर आलू पे बहुत अच्छे से आ जाता है। तो ये देखिए हमने कट किए हुए आलूओं को साथ में मसाले में मिला लिया है। अब हम थोड़ा सा इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे और इसमें हम वापस से इसको अच्छे से मिला देंगे। तो ये देखिए नमक डालने के बाद हम इसको क्या करेंगे, दो मिनट के लिए ना एकदम हाई फ्लेम पे इसको चलाते रहेंगे आलूओं को। ये देखिए ज़ीरा भी ऊपर कितना अच्छा दिख रहा है। तो इसको हम हाई फ्लेम पे चलाते रहेंगे दो मिनट के लिए और इसको हम ये चलाने के बाद अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद दो मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे।
तो ये देखिए, आपको अगर ऐसा लगे ना कि आलू के बड़े-बड़े पीसेस आपने कट कर लिए हैं तो आप इसको ऐसे ही चम्मच की मदद से तोड़ लीजिए। ये देखिए, मैंने दो मिनट छोड़ने के बाद इसको हम वापस से अच्छे से मिला लेते हैं। ये मैं यहाँ पे ना थोड़ा सा चिली फ्लेक डाल रही हूँ। अगर आपको नहीं डालना है तो आप मत डालिए, ऑप्शनल है। आप ग्रीन चिल्ली दो और ज़्यादा यूज़ कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक डाला है और ये यहाँ पे मैं एकदम लहसुन, जो हरा लहसुन होता है ना, उसको बारीक कट करके डाला है। और ये वन टीस्पून जितना मैंने धनिया पाउडर डाला है और ये हाफ टी स्पून जितना काली मिर्च पाउडर है। तो इसको अभी मैं वापस से अच्छे से चला लूँगी। ये देखिए, दिखने में भी बड़ा अच्छा दिख रहा है, इसका अच्छा कलर भी आ चुका है। और ये देखिए, आप अगर मेरे स्टाइल में एक बार बना के ट्राई करेंगे ना तो आपको बिल्कुल ये वाली सब्ज़ी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। अब यहाँ पे मैं थोड़ी सी कसूरी मेथी ले लूँगी और इसको मैं हल्का सा हाथ से ऐसे क्रश करके इसमें डालूँगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप मत डालिए, ये ऑप्शनल है, डालना इसमें कंपलसरी नहीं है, पर अगर डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और मैं यहाँ पे कट किए हुए हरे धनिया को भी अभी ही डाल लेती हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ वापस से। आप इसको दो मिनट के लिए ना अभी लास्ट में भी हाई फ्लेम पे ही चला लें तो ये ना आपकी सब्ज़ी ज़्यादा गलेगी भी नहीं और बहुत अच्छा मतलब जल्दी से इस पे कलर भी और अच्छा आ जाएगा। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे इसको हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए छोड़ के मैं अभी इसको प्लेट में निकाल लूँगी। तो ये देखिए, मैं यहाँ पे इसको प्लेट में निकाल रही हूँ। तो ये आ गई है हमारे jeeraaloo की सब्ज़ी। तो ये तो पूरी के बिना तो मज़ा नहीं आएगा। तो मैंने यहाँ पे पूरी को भी रेडी कर लिया है और ये मैंने धनिया डाल के गार्निश कर लिया है। तो चलिए आप भी मेरे स्टाइल में बनाइए, खाइए और मज़े कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो जाते जाते मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलते हैं, बाय बाय।